दोस्तों नमस्कार। हिंदुस्तान की जनता भारत की न्यायपालिका में विश्वास खो चुकी है और ये विश्वास काफी तेजी से घट रहा है। दोस्तों ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात कही है सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज जस्टिस ओक ने। एक सेमिनार में उन्होंने इस बात को कहा कि हिंदुस्तान में जिस तरह से Judiciary काम कर रही है, मैं उनके एग्जैक्ट वर्ड को पढ़ देता हूं, Faith in judiciary has eroded considerably, need to find out what went wrong, Justice Oak. देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है दोस्तों, लगातार आपके फीडबैक आते रहे, समाज में हम देख रहे हैं किस तरह से कार्रवाई हुई अलग-अलग मुद्दों पे, उसको देख के समाज में रोष था। आज हम इसकी चर्चा करेंगे कि जस्टिस ओक ने क्या कहा और आम जनता Judiciary के बारे में क्या सोचने लगी है और वो कौन सी इंपॉर्टेंट रीसेंट पास्ट में घटनाएँ थी जिसके कारण Judiciary की जो इज्जत है उसके ऊपर बट्टा लगा है, हम माने या ना माने इस बात को। लेकिन आम आदमी, आप लोगों के फीडबैक, जनता के विचार, जिस तरह से स्ट्रीट पे लोग बात करते हैं, उससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि ये मुद्दा बहुत गंभीर है। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि जस्टिस ओक ने अपने जो भाषण में क्या कहा। ऑब्वियसली एज ए जस्टिस उन्होंने कहा, क्योंकि वो सिटिंग जज हैं तो हमको ये मानना पड़ेगा कि एक सिटिंग जज भी Judiciary के बारे में क्या सोचता है। हालाँकि ये ऑफिशियल सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट नहीं है और होता भी नहीं है, लेकिन अगर हम एज ए सिटिंग जज उनकी बात को माने तो ये मुद्दा गंभीर है और उनके जितने भी साथी जजेस हैं उनको इस बारे में सोचना चाहिए। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज है उन्होंने जो कहा कि where the judiciary has gone wrong. After all हमें ये जानना पड़ेगा कि Judiciary कहां पे गलत चली गई, इसके बारे में जनता ने जो Judiciary पे विश्वास होता है उसमें जनता के विश्वास में कमी क्यों आई है, इसके बारे में सोचना होगा। दूसरा उन्होंने कहा कि जजेस should not live in ivory towers. अब जो जजेस हैं वो समाज से कट के अगर रहेंगे तो समाज की सच्चाई उन तक नहीं पहुंचेगी, इसलिए जजेस को आम आदमी की जनभावनाओं को, उनके रहने सहने को, उनकी समस्याओं को अगर जब तक हम लोग करीब से नहीं समझेंगे शायद हम न्याय नहीं कर पाएंगे। और आइवरी टावर में हमको बैठ के ये लगेगा कि जो हम सोच रहे हैं, हम जो कह रहे हैं, शायद समाज भी वही सोच रहा है, जबकि ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज उन्होंने कही कि interaction with stakeholder is missing, ये बात सही है क्योंकि जिस तरह से कोर्ट में जजेस सिर्फ वकीलों से बात करते हैं और हकीकत यह है कि वकीलों को भी क्लाइंट ही बताता है, तो वकील जो इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं जजेस को, जब वकील ही इग्नोरेंट है ग्राउंड रियलिटी से और वकील उतना ही बता पाते हैं जितना उनके क्लाइंट उनको ब्रीफ करते हैं, तो इसका मतलब गैप बहुत ज्यादा है।
और अक्सर ये देखा गया है, क्योंकि मैं जितने कमर्शियल डिस्प्यूट्स हैंडल करता हूँ, वहाँ आप साफ देख सकते हैं कि बिजनेस वर्ल्ड कैसे काम करता है, आम आदमी कैसे काम करता है, देश की इकोनॉमी कैसे काम करती है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मुद्दे क्या हैं। ये कॉम्प्लिकेटेड मुद्दे हैं, ये सिर्फ समाजशास्त्र नहीं है, इसमें स्पेशलाइज्ड नॉलेज की जरूरत होती है। वहां पे ना तो पूरी इंफॉर्मेशन वकील साथी कॉम्प्रिहेंड कर पाते हैं या उसको कॉम्प्रिहेंड करके एक्सप्लेन कर पाते हैं, और ना जजेस के पास इतना टाइम होता है कि वो डिटेल में उस बात को समझे, और एक जनरलाइज्ड व्यू लेने की कोशिश की जाती है जो डिजास्ट्रस हो जाता है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कही वो judiciary is not fulfilled expectation of common man, in fact lagged behind. तो उन्होंने ये कहा कि जो एक्सपेक्टेशन है कॉमन मैन की वो Judiciary फुलफिल नहीं कर पा रही है, और इनफैक्ट फुलफिल ही नहीं कर पा रही, वो एक्सपेक्टेशन से बहुत पीछे रह गई है। जनता बहुत कुछ एक्सपेक्ट करती है Judiciary से, लेकिन Judiciary कहीं ना कहीं पीछे रह गई। Faith eroded considerably due to various reasons. कई कारण हैं जिसके कारण Judiciary के ऊपर से लोगों का विश्वास उठ गया है। और एक बात उन्होंने और कही कि neglect of trial court is one of the main reason. जो निचली अदालतें हैं जहां पे आम आदमी का वास्ता ज्यादा पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, मुंसिफ कोर्ट है, बाकी जो कोर्ट्स हैं जहां पे आम आदमी जाता है, जो उसका पहला दरवाजा होता है Justice का, वहां पे जिस तरह से हम लोगों ने नेग्लेक्ट किया है उससे निश्चित रूप से आम आदमी खुश नहीं है, दुखी है, परेशान है। दोस्तों, एक अच्छी बात यह है कि एक सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज ने इस बात को माना जो आप और हम अक्सर अपने वीडियोस में चर्चा करते रहे। आप मेरे चैनल पे जाएंगे, हर छोटे बड़े मुद्दे पे जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने अपने विचार रखे उसका विश्लेषण मैंने किया, और वो भी तथ्यों के आधार पर कि सुप्रीम कोर्ट ने कहां पे डिसीजन सही लिया। वो मेरा मत है, मैं नहीं कहता कि सुप्रीम कोर्ट मेरे हिसाब से चले। मेरा असेसमेंट ये था कि कहां पे सुप्रीम कोर्ट का स्टैंड सही था जिसको समाज सपोर्ट करेगा, और कहां पे स्टैंड सुप्रीम कोर्ट ऐसा था जिसमें समाज को लगा कि ये सुप्रीम कोर्ट में चल क्या रहा है। मैं कुछ गंभीर मुद्दे आपके सामने रखने वाला हूं जो पिछले दिनों घटनाएं हुई हैं उनको ध्यान में रखते हुए। मीनवाइल आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ये मुद्दा बहुत गंभीर है। और जिस तरह से सोशल मीडिया आज जनता की बात को सामने ला रहा है, और ये मैं अक्सर कह, कह रहा हूं इस बात को कि जजेस भी इस समय सोशल मीडिया की स्क्रूटनी में है, सरकारें भी स्क्रूटनी में है, पॉलिटिशियंस भी, ऑफिसर्स भी। अभी तक हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी नहीं थी। आप और हमारे को एक्सपीरियंस होता था, अच्छा बुरा सब होता था, लेकिन हम किसको कहें। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती थी कि हमारी सुनवाई कौन करेगा।
लेकिन सोशल मीडिया आने से हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है, मैं अपनी बात आपको रख पा रहा हूँ, आप अपना रिएक्शन कमेंट बॉक्स में लिख रहे हैं और जो लोग हम दोनों से जुड़े हुए नहीं भी हैं <coughs> वो भी आपकी बात और मेरी बात को सुन पा रहे हैं। और हम ये कह रहे हैं कि शायद जो हम कह रहे हैं वो जनता में जो देश है, हमारे समाज का कुछ परसेंट लोग ऐसा भी सोचते होंगे जैसा हम सोच रहे हैं। मैं ये नहीं कहता कि हम हंड्रेड परसेंट रिप्रेजेंटेशन देते हैं, लेकिन एक मत वो भी है जो हम कह रहे हैं। तो कुल मिला के मुद्दा गंभीर है। अब कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनके कारण समाज में जुडिशरी की इमेज घटी, वो मैं आपके सामने रख रहा हूं, क्योंकि ये मुद्दे समाज में बहुत चर्चित रहे। सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा जिसको लेके आजकल काफी गहमा-गहमी है वो है जब सनातन के खिलाफ तमिलनाडु के मंत्री ने बयान दिया, उस पर कार्रवाई नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश था कि देश में कहीं पे भी हेट स्पीच होगी उस पे लोकल पुलिस को सुमोटो केस फाइल करना होगा, अगर नहीं किया तो उसको सुप्रीम कोर्ट के आदेश का कंटेम्प्ट माना जाएगा। मंत्रियों ने एक के बाद एक, तमिलनाडु सरकार के मंत्रियों ने, पावरफुल लोगों ने सनातन धर्म की बेइज्जती करी, उसका तिरस्कार किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट खामोश रहा। दूसरी तरफ अगर हिंदू पक्ष की तरफ से कभी कोई बात इस तरह से कही जाती है जिसको समाज में हेट स्पीच का दर्जा, दर्जा देने की कोशिश की जाती है, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तुरंत कार्रवाई होने लगती है, अदालतें तुरंत एक्टिव हो जाती हैं। लेकिन जब सनातन धर्म पे बात आती है, सुप्रीम कोर्ट की खामोशी समाज में एक बहुत गलत मैसेज दे के गई है। यह बात हमें समझनी होगी। तो सुप्रीम कोर्ट इस बात को समझे कि आप डिफरेंशिएशन नहीं कर सकते हैं। आप कानून में अगर इस तरह से डिफरेंशिएट करेंगे तो समाज का रिएक्शन आएगा। कोई जरूरी नहीं है कि आपके खिलाफ कोई केस हो, लेकिन एक ओपिनियन, एक इमेज पे धब्बा जरूर लगता है। और सुप्रीम कोर्ट को इस बात पे विचार करना होगा कि क्या आप इस तरह से पक्षपातपूर्ण रवैया अपना सकते हैं जिसको लेकर समाज में बहुत विद्वेष है। इस बात को पहला मुद्दा हम सामने रखते हैं। दूसरा, आउट ऑफ टर्न जो सीनियर एडवोकेट्स हैं जिनके पॉलिटिकल कनेक्शंस हैं, वो जब कोई केस लेके आते हैं तो उनको प्रेफरेंस दिया जाता है। जनता का ये मानना है और जनता ये देख रही है। एक पॉलिटिकल लीडर्स को बेल देनी होती है तो रातों रात इमीडिएट प्रायोरिटी पे उस केस की सुनवाई हो जाती है। एक एक्टिविस्ट जिसने अराजकता फैलाई, उसको अगर बेल चाहिए होती है तो तुरंत उस पर कार्रवाई हो जाती है।
लेकिन आम आदमी का क्या? क्या सीनियर एडवोकेट्स और पॉलिटिकल लीडर्स को लाइन से नहीं आना चाहिए? क्या उनके लिए ह्यूमन राइट्स इंपॉर्टेंट है, बाकी आम आदमी का क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा क्योंकि यह मुद्दा ह्यूमन राइट्स का था, उनकी जिसको कहते हैं फ्रीडम की बात थी, उनके फंडामेंटल राइट्स का मुद्दा था, इसलिए आपने प्रायोरिटी पे लिया। क्या देश में सिर्फ एक ही आदमी के साथ और उसी का ही फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा था, बाकी आम आदमी का क्या? तो सुप्रीम कोर्ट ने यह मैसेज दिया है जनता को कि अगर आप पावरफुल हैं, एक्सेसिबल हैं, तो आपकी सुनवाई जल्दी हो सकती है। क्या ये पार्ल-, जो डेमो, हमारे डेमोक्रेसी के अंदर जो न्यायपालिका है, क्या ये उसकी इमेज के लिए अच्छा था? सुप्रीम कोर्ट ये भी कह सकता था कि आप लाइन से आइए, हम आपकी सुनवाई कल करेंगे, प्रायोरिटी है तो आप सुबह अपनी बात को रख सकते हैं एज ए इमरजेंसी मैटर, लेकिन सारे कानूनों को छोड़ के, सारे प्रोसीजर्स को छोड़ के प्रायोरिटी देना ये समाज में अच्छा मैसेज नहीं देता है। इसका मतलब ये है कि जिन लोगों की, जिन वकीलों की पॉलिटिकल पहुंच है, सुप्रीम कोर्ट उनको भी एकोमोडेट करता है। क्या ये भारत की न्यायपालिका के लिए उचित होगा? इस पे विचार करना जरूरी है। तीसरा पॉइंट जिसको लेके अक्सर सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा उठा वो है पॉलिटिकल लीडर्स को लेके लीनिएंट व्यू। एक मुख्यमंत्री को आठ बार सम्मन चला जाता है, एक मुख्यमंत्री को चार बार सम्मन चला जाता है, कोई कार्रवाई नहीं होती, पूरा न्यायपालिका मूक दर्शक बन के बैठा रहता, कोई सो मोटो केस नहीं दिया जाता। लेकिन सवाल यह है कि जनता में मैसेज क्या गया कि अगर आप पावरफुल हैं तो आप देश के कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ा सकते हैं, कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ेगा। दूसरी तरफ अगर कोई आम आदमी, कोई और व्यापारी वर्ग का कोई भी व्यक्ति जरा भी गलती करता है, उसके साथ अगर कार्रवाई होती है तो तुरंत एक्शन भी होता है, अरेस्ट भी होता है और उसकी बेल एप्लीकेशन की सुनवाई में हफ्तों लग जाते हैं। क्या ये उचित है? क्या पावरफुल लोगों को सुप्रीम कोर्ट और लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट की तरफ से जो प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाता है, इससे तो ये पता लगता है कि संविधान में आम आदमी और खास आदमी के लिए कानून अलग है और उसका एग्जीक्यूशन जो है वो हमारे कोर्ट्स कर रहे हैं। ये चीजें हैं जो सुप्रीम कोर्ट की या भारत की न्यायपालिका की मर्यादाओं को गिरा रही। इसके अलावा कोलेजियम सिस्टम को लेके, अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस को लेके जिस तरह से समाज में रिएक्शन है और उसको लगातार सुप्रीम कोर्ट से अनदेखी की जा रही है कि आप अपने अपॉइंटमेंट में जिस तरह से एक समाज में डिबेट चल रही है नेपोटिज्म को लेके कि अगर आपके पिताजी सुप्रीम कोर्ट में जज थे तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी, क्या हम ये कहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट में आज जजेस बैठे हैं, ये हिंदुस्तान के सबसे ब्रिलियंट जजेस हैं, ये सबसे बड़े कानून के विद्वान हैं, क्या ये हम मान सकते हैं? मैं इस बात को नहीं मानता। इस देश में बाकी जनता कितना मानती है मुझे नहीं पता, आप अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। लेकिन कम से कम दो से तीन हजार जजेस जो हमारे हाई कोर्ट्स में काम कर रहे हैं, उन सब का एनालिसिस कैसे होता है? और जब तक ये सब्जेक्टिविटी रहेगी कि हम एक दूसरे से पूछेंगे और कोई एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम नहीं होगा, तब तक कोलेजियम सिस्टम की क्रेडिबिलिटी खत्म रहेगी। और जब तक कोलेजियम सिस्टम जो जजेस को अपॉइंट करता है उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, तो ऐसे जजेस के द्वारा दिए गए जजमेंट्स की क्रेडिबिलिटी क्या होगी, ये समाज में आप उसका रिएक्शन देख सकते हैं। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है वो आता है delivery of justice in public interest. जब आप पब्लिक इंटरेस्ट की बात करते हैं तो उसमें मुद्दा और गंभीर हो जाता है। उदाहरण के लिए देश में किसान आंदोलन हुआ, तेरह महीने तक दिल्ली को जाम किया गया। सुप्रीम कोर्ट से आदेश क्यों नहीं आया कि सड़कें खाली की जाएं और जो किसान नेता नहीं सुन रहे उनको अरेस्ट किया जाए? क्या सुप्रीम कोर्ट को नहीं लग रहा था कि दिल्ली की दो करोड़ की जनता परेशान है? उस समय एक पॉलिटिकल आंदोलन चल रहा था, आम आदमी परेशान था, देश की न्याय व्यवस्था क्या कर रही थी, किसका साथ दे रही थी, अराजक तत्वों का, पॉलिटिशियंस का, या स्टेटस को के मजे लिए जा रहे थे? यह गंभीर मुद्दा है। इसी तरह से मुद्दा था कि जब हम मथुरा की बात करते हैं, एक तरफ हम ये कहते हैं कि साहब हिंदुस्तान में हर आदमी को अपनी मान्यताओं का अधिकार है। हिंदुस्तान के बड़े-बड़े तीर्थ स्थलों पर एक अराजक तत्व ने, जिसको अगर आज की दुनिया में देखें तो औरंगजेब के ऊपर अगर आज के हिसाब से काम करें तो उस पे, उसके ऊपर वॉर क्राइम के पता नहीं कितने केस चलेंगे, क्योंकि जिस तरह से उसने दूसरे धर्म के पूजा स्थलों को, पब्लिक प्रॉपर्टीज को डिस्ट्रॉय किया, वो वॉर क्राइम में आता है। तो औरंगजेब एक वॉर क्राइम का अपराधी था। उसके द्वारा किए गए अपराधों पे जब समाज अपने लिए न्याय मांगता है, उसमें जो डिले होता है और उसमें बार-बार कोर्ट की तरफ से स्टे आना, मुझे लगता है ये एक अच्छा मैसेज नहीं दिया जा रहा है। इसी तरह से सीएए और एनआरसी को लेकर लोगों ने कहा कि इस देश का कानून अगर ये बोलता है कि कॉमन सिविल कोड होना चाहिए, एनआरसी की बात आती है, यूसीसी की बात आती है, इस स्थिति पर भी समाज में एक हेल्दी डिबेट ना होकर लोग बार बार सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, स्टे की बात होती है। तो इस मुद्दे को लेके गंभीरता है। और उसके अलावा आपने बात करी सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट की। एक आम आदमी जानता है कि आज ट्रायल कोर्ट में जितना करप्शन है, आपका पूरा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम करप्शन पे चल रहा है। आप वकीलों से पूछ लीजिए, किसी को बेल दिलानी है, एफआईआर में बदलाव करना है, पुलिस को यह कहना है कि आप सुप्रीम अपने ट्रायल कोर्ट में जाके गवाही नहीं देंगे या बोलेंगे कि साहब एविडेंस नहीं मिला, आपको क्या लगता है हिंदुस्तान में जिस तरह से गवाह खरीदे जाते हैं, गवाहों को चुप कराया जाता है, पुलिस को मैनिपुलेशन में इन्वॉल्व किया जाता है, कौन नहीं जानता? क्या ये छुपी हुई बात है? जो आदमी कोर्ट में एक बार चला गया, शायद वो ये सोचता है कि क्या मैं गलत जगह आ गया। ये गंभीर मुद्दे हैं। डिजिटाइजेशन सुप्रीम कोर्ट ने किया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपका जो जस्टिस सिस्टम है वो सिर्फ कोर्ट से नहीं शुरू होता, वो पुलिस से शुरू होता है। पुलिस में क्या सुधार किए गए? पुलिस सिस्टम में जहां पे एफआईआर फाइल होती है वहां से लेकर एविडेंस कलेक्शन से लेकर और कोर्ट तक आने के बीच में पूरी प्रक्रिया न्याय व्यवस्था है। उनमें सुधार के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सरकार को क्या आदेश दिए गए? जिस तरह से हिंदुस्तान में आम आदमी को मिलावटी खाना मिल रहा है, मिलावटी दवाएं मिल रही हैं, किसानों को मिलावटी बीज और पेस्टिसाइड मिल रहे हैं, मिलावटी खाद मिल रही है, जिस तरह से हर चीज के कानूनों को तोड़ा जा रहा है और आम आदमी की सेहत पर से वो परेशान है, उसकी फाइनेंशियल स्थिति खराब होती है, लेकिन इस तरह के समाज में जो अराजकता फैलाते हैं तत्व, उनके खिलाफ कोर्ट्स की तरफ से स्ट्रिक्ट कार्रवाई नहीं होना और केसेस सालों तक चलते रहना, क्या इससे आम आदमी का भरोसा कोर्ट्स पे बढ़ेगा या घटेगा? ये आप भी जानते हैं दोस्तों। तो मुझे लगता है जस्टिस ओक ने जो बात उठाई है वो बहुत गंभीर है और उन्होंने अपने कंक्लूडिंग रिमार्क में भी ये कहा है कि जजेस को इसके बारे में सोचना होगा। और उन्होंने ये कहा कि मैं इसलिए इस बात को उठा रहा हूं कि इस पे समाज चिंतन शुरू करे, जुडिशरी चिंतन शुरू करे, पूरा लीगल फ्रेटर्निटी चिंतन शुरू करे और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज चिंतन शुरू करे। दोस्तों, ये वीडियो उसी का हिस्सा है। मैं उन्हीं की बात को आगे बढ़ा रहा हूं और उनकी बात को अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपके सामने रख रहा हूं। उम्मीद है आपके भी अपने विचार होंगे। कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। मुद्दा बहुत गंभीर है, हमें इसके बारे में निश्चित रूप से सोचना होगा। आपने वक्त निकाला, आपका धन्यवाद। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक वंदे मातरम।